सब्सक्राइब कीजिए असंग देवजी के यूट्यूब चैनल को और नए नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें सिधे बैठ जाओ तो कभीर साहिब क्या कहते हैं वो तो ऐसा ही हुआ आपको किशी ने ठग लिया है तो कभीर साहिब कहते हैं वो ठग को तुम मत ठगना और ठग बनना भी नहीं चाहिए किशी को ठगना कभीर साहिब कहते हैं कभीर आप ठगाईए और न ठगिये कोई कभीर साहिब कहते हैं आप ठगा जाओगे तो तुम्हें सुख मिलेगा और दूसरे को ठग लोगे तो दुख मिलेगा इसलिए जितने लोग दूसरों को ठगते हैं न वो सब दुखी रहते और जो लोग ठगा जाते हैं वो फिर सुखी हो जाते हैं आपका कोई दो चार हजार रुपे चुरा ले वो राजा नहीं बनेगा लेकिन आपका स्राप लग जाएगा जिस स्राप के कारण वो कंगाल हो जाएगा इसलिए याद रखना ठगने का धन्धा छोड़तों और ठगना ही है तो किसे ठगना चाहिए जो ये मन रूपी ठग है जो मन ठग है पुरी दुनिया को ठग रहा है इस मन रूपी ठग को तुम ठग लो अगर इस मन रूपी ठग को नहीं ठग सकते हो तो कबीर साहिब कहते है फिर ठग ही करना छोड़तों ये मन शंसार में आने के बाद सब को ठग लेता है कभी आपसे चोरी करवाता है कभी आपको दारू पिलवाता है ये दारू लोग क्यों पीते हैं सुरू सुरू में जो पीते हैं पहली बार जो पीते हैं फस्ट बार क्यों पीते हैं आपको पता ये ये पता लगाने के लिए पीते हैं कि दारू में है क्या ये उसका पता लगाना चाहते ही आखिर इसमें है क्या और एक बार पता लगाने जाते है जैसे कोई नमक कोई में डूब की लगाए पता लगाने के लिए कुमक कितना गहरा है तो अंदर जाते जाते वो नमक घुल जाएगा वो तो वापस लोटे गाए ये पता लगाने के लिए दारू में डूब की मारते हैं और फिर ये ऐसा डूब जाते हैं कि भी निकल कर बाहर ही नहीं आते हैं ये मन रुपी ठग है कभी इनको दारू के माध्यम से ठगता है सराबी बना कर ठग लेता है कभी आपको जुवारी बना कर ठकता है लोग जुवारी कैसे बन जाते हैं जो जुवार खेलते शट्टा लगाते हैं वो ये सोचते हैं कि भागी को आजमा कर देखो पहली बार वो सोचते हो सकता हैं एक बार खेलूं एक बार दाउं लगाऊं एक बार शट्टा लगाँ और एसी किस्मत जगे एक ही बार में दस लाख मिल जाए तो पहले आजमाने के लिए जाते है जुमा खेलने बैठ जाते है और शट्टा लगा दिया दो लाख तीन लाख और पहली बार जो ही शट्टा लगाया वो तीन लाख डूब गया तीन लाख डूब गया तो फिर सोचते हैं अब दूसरी बार फिर दाउ लगाता है कमसे कमी तीन लाख तो रिटर्न करूं जो डूबा अब तीन लाख रिटर्न करने के चक्कर में फिर तीन लाख और डूब गया अब वोई धिरे-धिरे फिर कुछ भी बचा नहीं तो जुमारी हो गए अब जुमां खेल रहे हैं सारी जिन्दगी ये जुमारी बना कर भी तुमारा मन तुम को ठग लेता है तास तुम खेलते हो क्यों खेलते हो टाइम पास करने के लिए तास खेलते हो सोचते हो खाली समय है तास खेल लेते हैं इका पर दुका दुका पर तिका तिका पर चौका पर छका पर मुका धका लगाते रहते हैं लेकिन ये तास खेलते खेलते तास का खेल तुमारी आदत में बदल जाता है और जब आदत में बदल गया शराब पीना भी आदत बन गया जुआ खेलना भी आदत बन गया तो याद रखना कितना पहले समय पास करने के लिए तुम तास खेलते थे अब वो तास तुमारी जिंदगी को पास कर रहा है फिर भी छोड़ नहीं पाते हो छोड़ नहीं पाते हो आदत बन गया यह सब लड़कियां यहां बैठ जाएं बैठो ए बैठी इधर देखो इधर बैठो इधर आज़ाओ आज़ाओ दिकरी दिकरी पीछे मुड़ो पीछे मुड़ो मुड़ जाओ मुड़ चलो तुम कहां जा रही आज़ाओ तास खेल ले चल बैठ जाएं जाना मना है इनको कौन पकड़ेगा गनेश तुम उस साइट में बैठो चलो वो कुर्शियां पड़ी उस पर बैठो गनेश तुम एश जवार साहब जवार साहब जाओ उदर बुड़े आती है चलो कोई लड़की जो जाएगी तैसा मंत्र बढ़ेंगे फिर बहुत खत्रा है खोपड़ी में एक भी बाल नहीं बह जाएगा कि वह खोपड़ी बचेगी कहां उदर जा रही तु सब इधर बेठे हैं तेरे माबाब बेठे हैं हम भी बेठे हैं कब आप बेठा है और तु उदर जा रही है मत जा चुपचा बेठ सुन देख इधर दर्शन कर और ज्ञान सीख बस उठना मना जाना मना समय पर छोण दोंगा एक घंटे और बिठाऊंगा चाहे जितना दुख पाओ लेकिन छोणोंगा ने एसा गुरु मिला है पकड के रगड के चटनी बना देगा पेठे रहो तुम लोग हसा भी करो ऐसा हसो तो सड़क पर जो जा रहे न वो सोचे इसमें कुछ बहुत मजा हो रहा वो भी आकर इसीं पस जाए हमारी हसी में बहुत लोग फस जाएगा उदर से आ जाएगा मंगल भावने अमंगल हारी दर्व उसुदा से रथ अजीर बहारी दर्व उसुदा से रथ अजीर बहारी तो इसका मन फोड़ा हिसा जाता है कि बाहर की हवा खाओ मत खाँ बाहर की हवारी जितनी हवा खाचुके हो बुरी हवा बहुत है जादा हवा खाओगे खुनी हवा हो जाओ मंगल भाने अमंगल हारी जय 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 गुरू देव तुम्हारी जय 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 गुरू देव तुम्हारी मंगल भावन अमंगल हारी मंगल भावन अमंगल हारी बोड़िये शदगुरू भगवाने की जय शंत भगवाने की जय साहे बंदगी तो ये मन रूपी ठग है कभी कभी तुमको बेविचार में भसा करके तुम्हे ठग लेता है तुम महान बनना चाहते थे लेकिन इस मन ठग के चकर में पढ़कर के तुम सैतान बने कभी कभी ये मन रूपी ठग तुमको चोर बना कर ठगता है तुमसे चोरी कराता है और मन समझाता है कि थोड़ा चोरी कर लो क्या हर्ज है क्या फर्क है इनके पांस बहुत ज्यादा पैसे हैं दो चार हजार चुरा भी लो तो फर्क क्या पढ़ता है ये मन रूपी चाहा है